बोलिए गणेश जी महाराज की जय हो, विष्णु भगवान की जय हो जय हो लक्ष्मी माता की। सबसे पहले सुनेंगे सत्यनारायण भगवान की कहानी। एक समय नैमिषारण्य तीर्थ में शौनक आदि सभी ऋषि मुनियों ने पुराण शास्त्र के वेता श्री सूत जी महाराज से पूछा, हे महामुने, किस व्रत या तपस्या से मनोवांछित फल प्राप्त होता है, उसे हम सब सुनना चाहते हैं। श्री सूत जी बोले, इसी प्रकार देव ऋषि नारद जी के पूछे जाने पर भगवान श्री कमलापति जी ने उनसे जैसा कहा था, मैं वैसा ही आप लोगों से कह रहा हूँ, आप लोग सावधान होकर सुने। एक समय योगी नारद जी ने लोगों के कल्याण की कामना से विविध लोकों में भ्रमण करते हुए पृथ्वी लोक में आगमन किया और यहाँ अपने कर्म फल के अनुसार नाना योनियों में उत्पन्न सभी प्राणियों को अनेक प्रकार के क्लेश और दुख भोगते हुए देखा। किस उपाय से इनके दुखों का सुनिश्चित रूप से नाश हो सकता है, ऐसा मन में विचार करके वे विष्णु लोक को गए। वहां चार भुजाओं वाले शंख, चक्र, गदा, पदम और वनमाला से विभूषित श्री नारायण जी का दर्शन कर उन देवाधिदेव की वे स्तुति करने लगे। नारद जी बोले, हे वाणी और मन से परे स्वरूप वाले, अनंत शक्ति संपन्न, आदि मध्य और अंत से रहित, निर्गुण और सकल कल्याण में गुणों से संपन्न, भक्तों की पीड़ा का नाश करने वाले हे परमात्मा, आपको नमस्कार है। स्तुति सुनने के बाद भगवान विष्णु जी ने नारद जी से कहा, हे महाभाग, आप किस प्रयोजन से यहाँ आए हैं? आपके मन में ऐसा क्या है? तब नारद जी ने कहा, हे भगवान, पृथ्वी लोक में अपने पाप कर्मों के द्वारा विभिन्न योनियों में उत्पन्न सभी लोग बहुत तरह के क्लेशों से दुखी हो रहे हैं। हे नाथ, किस उपाय से उनके कष्टों का निवारण हो सकेगा? यदि आपकी मेरे ऊपर कृपा हो तो मैं सब सुनना चाहता हूँ, आप मुझे वह उपाय बताइए। तब भगवान बोले, हे नारद जी, संसार के ऊपर अनुग्रह करने की इच्छा से आपने बहुत अच्छी बात पूछी है। जिस व्रत के करने से प्राणी मोह से मुक्त हो जाता है, उसे मैं आपको बताता हूँ, आप ध्यान से सुने। हे नारद जी, स्वर्ग और पृथ्वी लोक में दुर्लभ भगवान सत्यनारायण का एक महान व्रत है। आपके स्नेह के कारण इस समय मैं कह रहा हूँ। अच्छी प्रकार विधि विधान से भगवान सत्यनारायण जी का व्रत करके मनुष्य शीघ्र ही सुख प्राप्त करके परलोक में मोक्ष प्राप्त कर सकता है। भगवान की ऐसी वाणी सुनकर नारद जी बोले, हे प्रभु, इस व्रत को करने का क्या फल है? इसका क्या विधान है? इस व्रत को पहले किसने किया? इसे कब करना चाहिए? मुझे सब विस्तार से बताइए। तब भगवान कहने लगे कि यह श्री सत्यनारायण जी का व्रत दुख, शोक आदि का शमन करने वाला, धन धान्य की वृद्धि करने वाला, सौभाग्य और संतान देने वाला और सर्वत्र विजय प्रदान करने वाला है। जिस किसी भी दिन भक्ति और श्रद्धा से समन्वित होकर मनुष्य ब्राह्मणों और बंधु बांधवों के साथ धर्म में तत्पर होकर सायकाल में भगवान श्री सत्यनारायण की पूजा करे, नैवेद्य के रूप में उत्तम कोटि के भोजनीय पदार्थों को सवाया मात्रा में भक्तिपूर्वक अर्पित करे। केले के फल, घी, दूध, गेहूँ का चूर्ण या गेहूँ के चूर्ण के अभाव में साठी का चूर्ण, शक्कर या गुड़ मिलाकर यह सब योग्य सामग्री सवाया मात्रा में एकत्रित कर निवेदित करनी चाहिए। बंधु बांधवों के साथ श्री सत्यनारायण भगवान की कथा सुनकर ब्राह्मणों को भोजन कराना चाहिए। भक्ति पूर्वक प्रसाद ग्रहण करके नृत्य गीत आदि का आयोजन करे। तदंतर भगवान सत्यनारायण का स्मरण करते हुए अपने घर को जाए। ऐसा करने से मनुष्यों की अभिलाषा पूरी हो जाती है। विशेष रूप से कलयुग में, पृथ्वी लोक में यह सबसे छोटा और सरल उपाय है। यहाँ पर श्री satyanarayan katha का पहला अध्याय संपूर्ण होता है। बोले श्री सत्यनारायण भगवान की जय हो। सूत जी कहते हैं, हे ऋषियों, जिन्होंने पहले समय में इस व्रत को किया है, अब उनका इतिहास कहता हूँ, आप ध्यान से सुनिए। सुंदर काशीपुरी नगरी में एक अत्यंत निर्धन ब्राह्मण रहता था। वह ब्राह्मण भूख और प्यास से बेचैन होकर पृथ्वी पर घूमता फिरता था। ब्राह्मणों से प्रेम करने वाले श्री विष्णु ब्राह्मण को देखकर एक दिन एक बूढ़े ब्राह्मण का रूप धारण कर उसके पास आए और आदर के साथ पूछने लगे, हे ब्राह्मण देव, तुम नित्य ही दुखी होकर पृथ्वी पर क्यों घूमते हो? तब वह ब्राह्मण बोला, मैं भिक्षा के लिए पृथ्वी पर मारा फिरता हूँ। हे भगवान, यदि आप इससे छुटकारा पाने का कोई उपाय जानते हैं तो मुझे बताइए। वृद्ध ब्राह्मण का रूप धारण किए हुए श्री विष्णु भगवान बोले, हे ब्राह्मण, श्री सत्यनारायण भगवान मनोवांछित फल देने वाले हैं, तुम उनका पूजन करो, इससे सब दुखों से मुक्त हो जाओगे। ब्राह्मण को व्रत का सारा विधान बताकर बूढ़े ब्राह्मण का रूप धारण करने वाले श्री भगवान अंतर्ध्यान हो गए। जिस व्रत को व्रत ब्राह्मण ने बताया है, मैं उसे अवश्य ही करूँगा। ऐसा निश्चय कर वह ब्राह्मण अपने घर चला गया। अगले दिन जल्दी सुबह उठा और श्री सत्यनारायण जी के व्रत करने का निश्चय कर भिक्षा मांगने के लिए चल दिया। उस दिन उसको भिक्षा में बहुत धन मिला, जिससे उसने पूजा का सामान खरीदा और घर आकर अपने बंधु बांधवों के साथ श्री सत्यनारायण जी का व्रत किया। इसके करने से वह ब्राह्मण सब दुखों से छूटकर अनेक प्रकार की सुख संपत्तियों से युक्त हो गया। तब से वह विप्र हर मास इस व्रत को करने लगा। इसी प्रकार सत्यनारायण जी के व्रत को जो शास्त्रीय विधि से करता है, वह सब पापों से छूटकर मोक्ष को प्राप्त होता है। आगे भी जो मनुष्य पृथ्वी पर श्री सत्यनारायण जी का व्रत करेगा, वह सब दुखों से छूट जाएगा। इस तरह नारद जी से सत्य भगवान का कहा हुआ यह व्रत मैंने आपसे कहा। तब ऋषियों ने कहा, हे मुनीश्वर, संसार में इस विप्र से सुनकर किस किसने इस व्रत को किया, हम वह इतिहास भी सुनना चाहते हैं।
तब सूत जी कहने लगे, हे मुनियों, जिन जिन प्राणियों ने इस व्रत को किया है, उन सबकी कथा सुनो। एक समय वह ब्राह्मण धन और ऐश्वर्य के अनुसार बंधु बांधवों के साथ व्रत पूजा कर रहा था। उसी समय एक लकड़हारा वहाँ आया। उसने लकड़ियाँ बाहर रख दी और ब्राह्मण के घर में चला गया। प्यास से व्याकुल लकड़हारे ने ब्राह्मण को व्रत करते देखा। वह अपनी प्यास को भूल गया। उसने ब्राह्मण को नमस्कार किया और पूछने लगा, हे ब्राह्मण देव, आप किसका पूजन कर रहे हैं? इस व्रत के करने का क्या फल होता है, मुझे भी बताइए। तब ब्राह्मण कहने लगे कि मैं सब मनोकामनाओं को पूरी करने वाला श्री सत्यनारायण का व्रत कर रहा हूँ। इन्हीं की कृपा से मेरे यहाँ धन धान्य की वृद्धि हुई है। विप्रदेव से इस व्रत के बारे में जानकर वह लकड़हारा बहुत प्रसन्न हुआ। भगवान का चरणामृत ले और भोजन करने के बाद वह अपने घर को चला गया। अगले दिन लकड़हारे ने अपने मन में संकल्प किया कि आज ग्राम में लकड़ी बेचने से जो धन मिलेगा, उससे भगवान श्री सत्यनारायण जी का उत्तम व्रत करूँगा। मन में ऐसा विचार कर वह लकड़हारा लकड़ियाँ अपने सर पर रखकर जिस नगर में धनवान लोग रहते थे, वहाँ गया। उस दिन उसे उन लकड़ियों के चौगुने दाम मिले। यह सब देखकर वह लकड़हारा बहुत प्रसन्न हो गया और पके केले, शक्कर, शहद, घी, दूध, दही, गेहूँ का चूर्ण इत्यादि श्री सत्यनारायण भगवान के व्रत की सभी सामग्री को लेकर अपने घर आ गया। फिर उसने अपने बंधु बांधवों को बुलाया और विधि विधान के साथ भगवान की पूजा की और व्रत किया। उस व्रत के प्रभाव से वह लकड़हारा धन पुत्र आदि से युक्त हो गया और संसार के सभी सुखों को भोग कर वैकुंठ को चला गया। बोले, श्री सत्यनारायण भगवान की जय। यहाँ पर सत्यनारायण भगवान की कथा का दूसरा अध्याय संपूर्ण होता है। अब सुनेंगे तीसरे अध्याय की कथा। सूत जी कहते हैं, हे मुनियों, अब मैं एक कथा और कहता हूँ। पूर्व काल में उल्कामुख नाम का एक बुद्धिमान राजा था। वह सत्यवक्ता और जितेंद्रिय था। प्रतिदिन देव स्थानों पर जाता था और गरीबों को धन देकर उनका कष्ट दूर करता था। उनकी पत्नी सुंदर और सती साध्वी थी। भद्रशीला नदी के तट पर उन दोनों ने श्री सत्यनारायण भगवान जी का व्रत किया। साधु नाम का एक वैश्य राजा को व्रत करते देख उनसे पूछने लगा, हे राजन, भक्तियुक्त चित्त से आप यह क्या कर रहे हैं? ये सब मेरी सुनने की इच्छा है। तब महाराज कहने लगे, हे साधु वैश्य, मैं अपने बंधु बांधवों के साथ संतान की प्राप्ति के लिए महाशक्तिमान सत्यनारायण भगवान का व्रत और पूजन कर रहा हूँ। तब उसने कहा, हे राजन, मुझे भी इसका विधान बताइए। मैं भी आपके कहे के अनुसार इस व्रत को करूँगा। मेरे भी कोई संतान नहीं है। मुझे विश्वास है, इससे निश्चय ही मेरे भी संतान की प्राप्ति होगी।
राजा से सब विधान को सुनकर और व्यापार से निर्वत हो वह वैश्य खुशी खुशी अपने घर आया। वैश्य ने अपनी पत्नी लीलावती से संतान देने वाले उस व्रत का सब वृतांत सुनाया और प्रण किया कि जब हमारे यहाँ संतान होगी तब मैं भी इस व्रत को करूँगा। एक दिन उसकी पत्नी लीलावती गर्भवती हुई और उसे एक सुंदर कन्या की प्राप्ति हुई। उस कन्या का नाम कलावती रखा गया। इसके बाद लीलावती ने अपने पति को स्मरण दिलाया कि आपने जो भगवान का व्रत करने का संकल्प किया था, अब आपको उसे पूरा कर लेना चाहिए। तब वह साधु वैश्य कहने लगा, हे प्रिय, मैं कन्या के विवाह पर इस व्रत को करूँगा। इस प्रकार अपनी पत्नी को आश्वासन देकर वह व्यापार करने चला गया। काफी दिनों बाद वह लौटा तो अपने नगर में सखियों के साथ अपनी पुत्री को उसने खेलते देखा। वैश्य ने तत्काल कलावती के लिए सुयोग्य वर की तलाश की। कंचन नगर के एक सुयोग्य वणिक पुत्र से अपने बंधु बांधवों सहित प्रसन्नचित होकर अपनी पुत्री का विवाह उसने उसके साथ कर दिया। वैश्य विवाह के समय भी श्री सत्यनारायण भगवान का व्रत करना भूल गया। इस पर श्री सत्यनारायण भगवान ने लीला की। अपने कार्य में कुशल साधु नाम का वैश्य अपने जमाता सहित नाव को लेकर व्यापार करने के लिए समुद्र के समीप स्थित रत्नासारपुर नगर में गया। दोनों ससुर जमाई राजा चंद्रकेतु के नगर में व्यापार करने लगे। एक दिन भगवान श्री सत्यनारायण जी की माया से प्रेरित एक चोर राजा का धन चुराकर भागा जा रहा था। राजा के दूतों को अपने पीछे आते देख चोर ने घबराकर राजा के धन को उनकी नाव में रख दिया और वहां से भाग गया। यह नाव उन्हीं ससुर जमाई की थी। जब राजा के धन को उनकी नाव में रखा देखा गया, तब उन्हें पकड़कर राजा के समीप ले गए और बोले, हम ये दो चोर पकड़कर लाए हैं, अब आप आज्ञा दें। राजा ने उन दोनों को कारागार में डालने की आज्ञा दे दी। इस प्रकार राजा की आज्ञा से उनको कठिन कारावास में डाल दिया गया और उनका धन भी छीन लिया गया। सत्यनारायण भगवान जी की लीला के अनुसार साधु वैश्य की पत्नी लीलावती और पुत्री कलावती भी घर पर बहुत दुखी हुई। उनके घर में रखा धन चोर ले गए। एक दिन शारीरिक और मानसिक पीड़ा और भूख प्यास से व्याकुल होकर भोजन की चिंता में कलावती एक ब्राह्मण के घर गई। वहां उसने श्री सत्यनारायण भगवान का व्रत होते देखा। उसने कथा सुनी और प्रसाद ग्रहण कर रात को अपने घर आई। तब माता ने कलावती से पूछा, हे पुत्री, तू अब तक कहाँ थी? बता, तेरे मन में क्या है? तब कलावती अपनी माता से कहने लगी, हे माता, मैंने श्री सत्यनारायण भगवान का व्रत होते देखा है। तब कलावती की बातों को सुनकर लीलावती ने सत्यनारायण भगवान की पूजा की तैयारी की। उसने परिवार और बंधुओं सहित श्री सत्यनारायण भगवान का पूजन किया और व्रत किया और वर मांगा कि मेरे पति और दामाद शीघ्र ही घर लौट आएं। साथ ही प्रार्थना की कि हम सबका अपराध क्षमा करें।
श्री सत्यनारायण भगवान व्रत से संतुष्ट हो गए। उन्होंने राजा चंद्रकेतु को स्वप्न में दर्शन देकर कहा, हे राजन, जिन दोनों वैश्यों को तुमने बंदी बना रखा है, वे निर्दोष हैं। प्रातःकाल होते ही उन्हें छोड़ देना। राजा से ऐसे वचन कहकर भगवान अंतर्ध्यान हो गए। प्रातःकाल राजा चंद्रकेतु ने सभा में सबको अपना स्वप्न सुनाया और सैनिकों को आज्ञा दी कि दोनों वणिक पुत्रों को कैद से मुक्त कर दिया जाए और सभा में लाया जाए। दोनों ने आते ही राजा को प्रणाम किया। तब राजा ने उनसे कहा, हे महानुभावों, तुम्हें भावीवश ऐसा कठिन दुख प्राप्त हुआ है, किंतु अब तुम्हें कोई भय नहीं है, तुम मुक्त हो। ऐसा कहकर राजा ने उन्हें नए नए वस्त्राभूषण दिए और उनका जितना धन लिया था उसे दुगना लौटाकर आदर से विदा कर दिया। दोनों वैश्य अपने घर को चल दिए। बोलिए श्री सत्यनारायण भगवान की जय हो। यहाँ पर तीसरा अध्याय समाप्त होता है और सत्यनारायण भगवान के चौथे अध्याय की कथा शुरू होती है। श्री सूत जी महाराज कहने लगे कि वह वैश्य और उसके जमाई ने मंगलाचार करके यात्रा आरंभ की और अपने नगर की तरफ चल पड़े। थोड़ी ही दूर आगे बढ़े थे कि दंड वेशधारी श्री भगवान जी उनके पास आए और पूछने लगे, हे वैश्य, तुम्हारी नाव में क्या है? अभिमानी वणिक हंसता हुआ बोला, हे दंडी, आप क्यों पूछ रहे हैं? क्या धन लेने की इच्छा है? मेरी नाव में तो बेल और पत्ते ही भरे हैं। वैश्य के कठोर वचन सुनकर दंडी रूपी भगवान ने कहा, तुम्हारा वचन सत्य हो जाए। ऐसा कहकर वे वहां से कुछ दूर जाकर समुद्र के किनारे बैठ गए। दंडी महाराज के जाने के बाद वैश्य ने नित्य क्रिया से निर्वृत्त होने के बाद नाव को कुछ ऊंची उठी देखा तो अचंभा करने लगा। देखा तो नाव में बेल पत्ते आदि भरे हैं। मूर्छित होकर वही जमीन पर गिर गया। होश आने पर अत्यंत शोक प्रकट करने लगा। तब उसके जमाता ने कहा कि आप शोक न करें, यह दंडी महाराज का श्राप लगता है, हमें उन्हीं की शरण में चलना चाहिए, तभी हमारी मनोकामना पूरी होगी। जमाता की वचन सुनकर दंडी महाराज के पास पहुंचा और भक्ति भाव से प्रणाम करके कहने लगा, मैंने जो आपसे असत्य वचन कहे थे उनके लिए मुझे क्षमा कर दें। ऐसा कहकर वह वैश्य जोर जोर से रोने लगा। तब दंडी भगवान बोले, हे वणिक पुत्र, मेरी आज्ञा से ही तुझे बार बार दुख प्राप्त हुआ है, तू मेरी पूजा से विमुख हुआ है। तब उन्होंने कहा, हे भगवान, आपकी माया से ब्रह्मा आदि देवता भी आपके रूप को नहीं जान पाते, तब मैं भला अज्ञानी आपको कैसे जान सकता हूँ? अब आप प्रसन्न हो जाइए, मैं अपने सामर्थ्य के अनुसार आपकी पूजा करूंगा। मेरी रक्षा कीजिए और पहले के समान मेरी नौका को धन से भर दीजिए। उसके भक्ति युक्त वचनों को सुनकर श्री भगवान प्रसन्न हो गए और उसकी इच्छा के अनुसार वर देकर वहां से अंतर्ध्यान हो गए। तब ससुर और जमाई ने दोनों ने नाव पर आकर देखा तो देखा नाव तो धन से परिपूर्ण है। फिर वह भगवान सत्यनारायण जी की पूजा करने लगा और जमाता सहित अपने नगर को वापस चला।
जब नगर के निकट पहुँचा, तब उसने एक दूत को अपने घर भेजा। दूत ने वैश्य के घर जाकर उसकी पत्नी को नमस्कार किया और कहा कि आपके पति दामाद सहित इस नगर के समीप आ गए हैं। लीलावती और कलावती उस समय भगवान का पूजन कर रही थी। दूत का वचन सुनकर साधु की पत्नी ने बड़े हर्ष के साथ सत्यदेव का पूजन पूर्ण किया और अपनी पुत्री से कहने लगी, मैं अपने पति के दर्शन को जाती हूँ तो भी पूजा पूर्ण कर शीघ्र ही आ जाना। परंतु कलावती पूजन एवं प्रसाद को छोड़कर अपने पति के पास जाने लगी, परंतु उसको पति का दर्शन प्राप्त नहीं हुआ। नौका को डूबा हुआ और कन्या को रोती हुई देखकर वैश्य दुखी हो गया और कहने लगा, हे प्रभु, मुझसे या मेरे परिवार से जो भी भूल हुई है उसे क्षमा कर दो। उसके दीन वचनों को सुनकर सत्यदेव भगवान प्रसन्न हो गए और उसी समय आकाशवाणी हुई, हे वैश्य, तेरी कन्या प्रसाद छोड़कर आई है, इसीलिए इसका पति अदृश्य हुआ है। यदि वह घर जाए और प्रसाद खाकर लौटे तो इसका पति जी उठेगा। आकाशवाणी सुनकर कलावती भागी भागी घर गई। उसने पूजन किया, प्रसाद खाया और फिर आकर अपने पति के दर्शन किए। तत्पश्चात वैश्य ने वहीं पर बंधु बांधवों के साथ सत्य भगवान का विधि पूर्वक पूजन किया। इस लोक में सुखों को भोग कर अंत में वह स्वर्गलोक को गया। बोले, श्री सत्यनारायण भगवान की जय हो। यहाँ पर satyanarayan vrat katha का चौथा अध्याय समाप्त होता है। अब सुनेंगे पांचवें अध्याय की कथा। सूजी कहते हैं, हे ऋषियों, मैं और एक कथा कहता हूँ। प्रजा पालन में लीन तुंगध्वज नाम का एक राजा था। उसने भगवान सत्यदेव का प्रसाद त्याग कर बहुत दुख पाया। एक समय राजा वन में वन्य पशुओं को मारकर बड़ के वृक्ष के नीचे आया। वहां उसने ग्वालों को भक्ति भाव से बंधु बांधवों सहित श्री सत्यनारायण जी का व्रत और पूजा करते देखा। परंतु राजा पूजा को देखकर भी अभिमान के कारण ना तो वहां गया और ना ही उसने सत्य भगवान को नमस्कार किया। जब ग्वालों ने भगवान जी का प्रसाद उसके सामने रखा, तब वह प्रसाद त्याग कर अपने नगर को चला गया। नगर में पहुंचकर उसने देखा कि सब कुछ नष्ट हो गया है। वह समझ गया कि यह सब भगवान सत्यदेव की ही लीला है। तब वह उसी स्थान पर वापस आया और ग्वालों के समीप गया। विधि पूर्वक पूजा की और प्रसाद ग्रहण किया तो सत्यनारायण भगवान की कृपा से सब कुछ पहले जैसा हो गया। वह दीर्घ काल तक सुखों को भोग कर स्वर्ग को वापस चला गया। जो मनुष्य इस परम दुर्लभ व्रत को करता है, श्री सत्यनारायण भगवान की कृपा से उसे धन धान्य की प्राप्ति होती है। निर्धन धनी बंदी बंधन से मुक्त हो जाता है और निर्भय हो जाता है। संतानहीन को संतान की प्राप्ति होती है और सब मनोरथ पूर्ण होकर अंत में वैकुंठ धाम की प्राप्ति होती है। जिन्होंने पहले इस व्रत को किया, अब उनके दूसरे जन्म की कथा भी सुनिए। शतानंद ब्राह्मण सुदामा के रूप में जन्म लेकर श्री कृष्ण की भक्ति प्राप्त करता है और मोक्ष प्राप्त करता है।
उल्कामुख नाम का राजा राजा दशरथ होता है। श्री रंगनाथ का पूजन कर वैकुंठ को प्राप्त होता है। साधु नाम के वैश्य ने धर्मात्मा और सत्य प्रतिज्ञ राजा मोरध्वज बनकर अपने पुत्र को आरे से चीरकर मोक्ष को प्राप्त किया। महाराज तुंगध्वज स्वयंभू मनु हुए। उन्होंने बहुत से लोगों को भगवान की भक्ति में लीन किया और स्वयं मोक्ष प्राप्त किया। लकड़हारा भील अगले जन्म में गोह नाम का निषाद राजा हुआ, जिसे भगवान श्री राम के चरणों की सेवा का अवसर मिला और सेवा करके उसने मोक्ष प्राप्त किया। बोलिए श्री सत्यनारायण भगवान की जय हो। यहाँ पर श्री satyanarayan vrat katha का पांचवा अध्याय संपूर्ण होता है। आइए अब सुनते हैं पूर्णिमा व्रत की कथा। बोलिए विष्णु भगवान की जय हो। द्वापर युग की बात है। एक दिन यशोदा मैया भगवान कृष्ण से कहने लगी, हे कृष्ण, तुम तो सारे संसार के उत्पन्न करता हो, पोषण और संहार करता हो। आज कोई ऐसा व्रत मुझसे कहो जो सभी मनुष्यों की मनोकामना पूरी करने वाला हो। तब भगवान कृष्ण कहने लगे, हे माता, तुमने अति सुंदर प्रश्न किया है। मैं तुमसे एक ऐसे व्रत को सविस्तार कहता हूँ। सौभाग्य की प्राप्ति के लिए स्त्रियों को बत्तीस पूर्णिमासियों का व्रत करना चाहिए। इस व्रत के करने से स्त्रियों को सौभाग्य संपत्ति मिलती है। यह व्रत अचल सौभाग्य को देने वाला और भगवान के प्रति मनुष्य मात्र की भक्ति को बढ़ाने वाला है। तब यशोदा मैया पूछने लगी, कृष्ण, बताओ सर्वप्रथम इस व्रत को किसने किया? इसके विषय में विस्तार से मुझे बताओ। तब भगवान कृष्ण बोले, इस भूमंडल पर एक अत्यंत प्रसिद्ध राजा चंद्रहास से पालित अनेक प्रकार के रत्नों से परिपूर्ण कातिका नाम की एक नगरी थी। वहां धनेश्वर नाम का एक ब्राह्मण रहता था। उसकी स्त्री बहुत सुशील और रूपवती थी। दोनों नगरी में बड़े प्रेम से रहते थे। उनके घर में धन धान्य की कोई कमी नहीं थी। बस उनको एक ही बड़ा भारी दुख था कि उनके कोई संतान नहीं थी, जिस वजह से दोनों बड़े दुखी रहते थे। एक समय एक बड़े तपस्वी योगी उस नगरी में आए। वह योगी बाकी सभी घरों से भिक्षा मांगकर भोजन किया करते थे, लेकिन उन ब्राह्मण के घर से कभी भिक्षा नहीं लेते थे। एक दिन योगी गंगा किनारे भिक्षा मांगकर प्रेम पूर्वक भोजन कर रहे थे कि धनेश्वर ने ये सब देख लिया। यह कार्य देखकर वह अपनी भिक्षा के अनादर से दुखी होकर योगी से कहने लगा, आप सभी घरों से भिक्षा लेते हो, पर मेरे घर की भिक्षा नहीं लेते, इसका कारण बताइए। तब योगी ने कहा कि आपके धर्म हमें इस बात की आज्ञा नहीं देता, क्योंकि आप गृहस्थ जीवन में एक सुख से वंचित हैं। आपके घर में संतान होने पर मैं आपके घर से भिक्षा स्वीकार कर सकता हूँ, लेकिन जिनके संतान नहीं है उनके घर से भिक्षा लेने से मेरे पतित हो जाने का भय है।
धनेश्वर ये सब बातें सुनकर बहुत दुखी हुआ और हाथ जोड़कर योगी के पैरों में गिर पड़ा। दुखी मन से कहने लगा कि आप ही मुझे संतान प्राप्ति का कोई उपाय बताइए। आप तो सर्वज्ञ हैं, मुझ पर अवश्य ही कृपा कीजिए। धन की मेरे घर में कोई कमी नहीं, लेकिन मैं संतान न होने से बहुत दुखी हूँ। मेरे दुख का हरण कीजिए। यह सुनकर योगी कहने लगे कि तुम चंडी देवी की आराधना करो। घर पहुंचकर उसने ये सारी बातें अपनी पत्नी को बताई और चंडी देवी की आराधना करने वन में चला गया। वन में पहुंचकर उसने चंडी देवी की आराधना की, तपस्या की, उपवास किया। चंडी देवी ने सोलहवें दिन उसको सपने में दर्शन दिए और कहा, जा धनेश्वर, तेरे पुत्र की प्राप्ति होगी, लेकिन उसकी आयु सिर्फ़ सोलह वर्ष की होगी। सोलह वर्ष की आयु में उसकी मृत्यु हो जाएगी। अगर तुम दोनों स्त्री पुरुष बत्तीस पूर्णिमा का व्रत करोगे, तभी वह दीर्घायु होगा। जितनी तुम्हारी सामर्थ्य हो, उतने आटे के दिए जलाकर भगवान शिव का पूजन करना, लेकिन बत्तीस पूर्णमासी का व्रत करना। सुबह होते ही इस स्थान पर तुम्हें एक आम का पेड़ दिखाई देगा। उस पर चढ़कर एक फल तोड़कर अपने घर चले जाना, अपनी स्त्री का इस बारे में बताना। सुबह स्नान करने के बाद स्वच्छ होकर शंकर जी की पूजा करके इस फल को वह खा ले। तब शंकर भगवान की कृपा से उसको पुत्र की प्राप्ति होगी। जब ब्राह्मण सुबह उठा तो उसे उस स्थान पर आम का एक पेड़ दिखाई दिया। वह उस पर चढ़ा और फल तोड़ना चाहा, लेकिन वह पेड़ पर चढ़ ही नहीं पा रहा था। यह सब देखकर तो उसे बड़ी चिंता हुई। तब उसने भगवान गणेश की उपासना की और प्रार्थना की, हे दयानिधि, अपने भक्तों के विघ्नों का नाश करके उनके मंगल कार्यों को करने वाले, दुष्टों का नाश करने वाले, रिद्धि सिद्धि को देने वाले, आप मुझे इतना बल दें कि मैं अपनी मनोकामना पूरी कर सकूँ। इसके बाद वह पेड़ पर चढ़ सका और उसने पेड़ से फल तोड़ लिया। अपनी पत्नी के पास गया और उसकी पत्नी ने बताए गए अनुसार इस फल को खा लिया। देवी जी की कृपा से उसे एक सुंदर पुत्र की प्राप्ति हुई। दोनों ने मिलकर उसका नाम देवीदास रखा। माता पिता के हर्ष और शोक के साथ वह बालक बढ़ने लगा। भगवान की कृपा से वह बालक बहुत ही सुंदर था, सुशील था और पढ़ाई लिखाई में बहुत ही निपुण था। दुर्गा जी के कहे अनुसार उसकी माता ने बत्तीस पूर्णमासी का व्रत रखा। जैसे ही सोलवा साल लगा, तब दोनों पति पत्नी बहुत दुखी हो गए कि कहीं उनके पुत्र की मृत्यु न हो जाए। उन्होंने सोचा कि अगर उनके सामने उनके पुत्र की मृत्यु होगी तो वे कैसे देख पाएँगे। तब उन्होंने देवीदास के मामा को बुलाया और एक साल के लिए देवीदास को काशी में पढ़ने के लिए भेज दिया। एक वर्ष बाद इसे वापस लेकर आ जाना, ऐसा उन्होंने देवीदास के मामा से कहा। देवीदास अपने मामा के साथ एक घोड़े पर सवार होकर चल दिया। उसके मामा को यह बात नहीं पता थी कि यह इसकी मृत्यु का समय है। दोनों पति पत्नी पूरे श्रद्धा भाव से पूर्णमासी का व्रत करने लगे।
दूसरी तरफ मामा और भांजे अपनी यात्रा के दौरान रात गुजारने के लिए एक गांव में रुके। उस गांव में ब्राह्मण की कन्या का विवाह होने वाला था। जिस धर्मशाला में वर और बारात के बाकी लोग रुके थे, उसी धर्मशाला में देवीदास और उसका मामा भी ठहर गए। उधर कन्या को तेल चढ़ने के बाद जब लगन का समय आया तो वर की तबीयत खराब हो गई। वर के पिता ने अपने परिवार वालों से विचार विमर्श किया और कहा कि यह देवीदास मेरे बेटे जैसा ही लगता है, मैं इसके साथ लगन करा दूं और बाकी के सारे काम मेरे बेटे के साथ पूरे हो जाएंगे। ऐसा कहने के बाद वर के पिता देवीदास को मांगने के लिए उसके मामा के पास गए और उन्हें सारी बात बताई। मामा ने कहा कि कन्यादान में जो कुछ मिलेगा वह हमें दे दिया जाए तो मैं आपकी बात मान लूंगा। वर के पिता ने बात स्वीकार कर ली। देवीदास का विवाह कन्या के साथ संपन्न हो गया। विवाह के बाद देवीदास उदास बैठा था। तब उसकी पत्नी ने पूछा कि आप उदास क्यों बैठे हो? तब उसने सारी बातें अपनी पत्नी को बता दी। तब वह कन्या कहने लगी कि मैं तो केवल आप ही की पत्नी रहूंगी, किसी अन्य की रही। तब देवीदास कहने लगा, नहीं ऐसा मत करना, मेरी आयु तो बहुत कम है, मेरे बाद तुम्हारा क्या होगा? लेकिन उसकी पत्नी नहीं मानी और बोली, आप भोजन कर लीजिए, मेरा जो होगा सब देखा जाएगा। सुबह देवीदास ने अपनी पत्नी को एक अंगूठी दी और एक रुमाल दिया और बोला, हे प्रिय, इसे ले लो और संकेत समझकर स्थिर चित्त हो जाओ। मेरे मरण और जीवन को जानने के लिए एक पुष्प वाटिका बना लो, उसमें सुगंधी वाली एक नवमल्लिका लगा लो, उसे प्रतिदिन जल से सींचा करो और आनंद के साथ रहो। जिस समय और जिस दिन मेरा प्राणांत होगा उस दिन वह फूल सूख जाएंगे। जब ये फिर से हरे हो जाएं तो जान लेना कि मैं जीवित हूँ। यह सब समझाकर वह वहां से चला गया। इसके बाद जब वर और बाकी बाराती मंडप में आए तब कन्या ने उसे देखकर कहा कि यह मेरा पति नहीं है, मेरा पति तो वह है जिसके साथ रात में मेरा विवाह हुआ था, इसके साथ मेरा विवाह नहीं हुआ है। अगर यह वही है तो बताए मैंने इसे क्या दिया है। साथ ही कन्यादान के समय जो आभूषण मिले थे वह भी दिखाए। कन्या की बातें सुनकर वह वर कहने लगा कि मैं ये सब कुछ नहीं जानता। सारी बारात अपमानित होकर लौट गई। भगवान कृष्ण बोले, हे माता, इस प्रकार देवीदास काशी चला गया। जब कुछ समय बीता तब एक सर्प उसको डसने के लिए आया, लेकिन वह उसको काट नहीं पाया क्योंकि उसकी माता ने बत्तीस पूर्णिमा के व्रत पूर्ण कर लिए थे। तब खुद काल वहां पर आया और भगवान की कृपा से तभी माता पार्वती और भगवान गणेश भी वहां आ गए। काल को देखकर देवीदास मूर्छित हो गया। देवीदास को मूर्छित अवस्था में देखकर माता पार्वती ने भगवान शिव से कहा, महाराज, इस बालक की माता ने बत्तीस पूर्णिमा के व्रत पूर्ण कर लिए हैं, अब आप इसे प्राण दान दें। भगवान शिव ने माता पार्वती के कहने पर उसे प्राण दान दे दिया।
उधर उसकी पत्नी प्रतीक्षा कर रही थी। जब एक दिन उसकी पत्नी ने जाकर देखा कि पुष्प और पत्र दोनों ही वाटिका में नहीं है, तब उसे बड़ा आश्चर्य हुआ। लेकिन कुछ देर बाद ही पुष्प वाटिका फिर से हरी भरी हो गई। तब वह जान गई कि उसका पति ज़िंदा हो गया है। वह बहुत ही प्रसन्न होकर अपने पिता से कहने लगी कि मेरे पति जीवित हो गए हैं, अब उनको ढूंढिए। जब सोलवा वर्ष व्यतीत हो गया, तब देवीदास अपने मामा के साथ काशी से अपने घर चल दिया। इधर उसकी पत्नी के परिवार वाले भी ढूँढने के लिए निकल ही रहे थे। उन्होंने देखा कि देवीदास और उसका मामा उधर ही चले आ रहे हैं। उनको देखकर उसके ससुर बहुत प्रसन्न हुए और उसे अपने घर ले गए। सारा नगर वहाँ इकट्ठा हो गया। कन्या ने वहाँ उसे पहचान लिया और देवीदास अपनी पत्नी और मामा को लेकर अपने घर चल दिया। उसके ससुर ने बहुत सा धन देकर उसे विदा किया था। जब वह अपने घर जा रहा था, तब लोगों ने उसके माता पिता को खबर कर दी कि तुम्हारा पुत्र अपनी पत्नी और मामा के साथ आ रहा है। ये सब समाचार सुनकर पहले तो उन्हें विश्वास नहीं हुआ, लेकिन जब देवीदास आया और उसने अपने माता पिता के पैर छुए, तब देवीदास के माता पिता ने उसका माथा चूमा और उसे अपने गले से लगा लिया। उनके आने की खुशी में धनेश्वर ने बहुत सा दान दक्षिणा ब्राह्मणों को दी। श्री कृष्ण कहते हैं, इस तरह से धनेश्वर को बत्तीस पूर्णिमा के व्रत के प्रभाव से संतान की प्राप्ति हुई और उसके जीवन पर जो संकट आया था वह भी टल गया। जो भी स्त्री इस व्रत को करती है, वह जन्म जन्मांतर तक वैधव्य का दुख नहीं भोगती, सदैव ही सौभाग्यशाली रहती है। यह मेरा वचन है। यह व्रत संतान को देने वाला और सभी मनोकामनाओं को पूरी करने वाला है। बोलिए श्री विष्णु भगवान की जय हो। आइए अब सुनते हैं तुलसी माता की कहानी। बोलिए श्री तुलसी माता की जय हो। प्राचीन काल में हरिमेधा और सुमेधा नाम के दो ब्राह्मण थे। वह जाते जाते किसी दुर्गम वन में परिश्रम से व्याकुल हो गए। वहां उस स्थान पर उन्होंने तुलसी वन को देखा। तब सुमेधा ने तुलसी जी का महान वन देखकर उसकी परिक्रमा की और भक्ति पूर्वक प्रणाम किया। यह सब देखकर हरिमेधा ने पूछा कि तुमने अन्य सभी देवी देवताओं और तीर्थों के व्रतों के रहते हुए तुलसी वन को प्रणाम क्यों किया? तब सुमेधा ने बताया कि प्राचीन काल में जब दुर्वासा ऋषि के श्राप से इंद्र का ऐश्वर्य छिन गया, तब देवताओं और असुरों ने मिलकर समुद्र का मंथन किया। तब धन्वंतरी रूप भगवान श्री हरि दिव्य औषधियां प्रकट हुई। उन दिव्य औषधियों में मंडलाकार तुलसी उत्पन्न हुई, जिसे ब्रह्मा आदि देवताओं ने श्री हरि को समर्पित कर दिया और भगवान ने उसे ग्रहण कर लिया। भगवान नारायण संसार के रक्षक और तुलसी देवी उनकी प्रियतमा है, इसीलिए मैंने उन्हें प्रणाम किया है।
सुमेधा इस प्रकार कह ही रहे थे कि सूर्य के समान अत्यंत तेजस्वी विशाल विमान उनके निकट उतरा। उन दोनों के समक्ष ही वहां पर एक बरगद का वृक्ष गिर पड़ा। उसमें से दो दिव्य पुरुष प्रकट हुए। उन दोनों ने हरिमेधा और सुमेधा को प्रणाम किया। तब दो, दोनों ब्राह्मण उनसे पूछने लगे कि आप कौन हैं? तब उनमें से जो बड़ा था वह बोला, मेरा नाम आस्तिक है। एक दिन मैं नंदनवन में पर्वत पर क्रीड़ा करने गया तो देवांगनाओं ने मेरे साथ इच्छा अनुसार विहार किया। उस समय उन युवतियों के हार के मोती टूटकर तपस्या करते हुए लोमश ऋषि पर जा गिरे। यह देखकर मुनि को क्रोध आया और उन्होंने सोचा कि स्त्रियां तो परतंत्र होती हैं, इसीलिए उनका अपराध नहीं है। दुराचारी आस्तिक ही श्राप के योग्य है। यह सोचकर उन्होंने मुझे श्राप दे दिया, अरे तू ब्रह्म राक्षस होकर बरगद के पेड़ पर निवास कर। जब मैंने विनती से उन्हें प्रसन्न किया तब उन्होंने श्राप से मुक्ति की विधि सुनिश्चित कर दी कि जब तू किसी ब्राह्मण के मुख से तुलसी दल की महिमा सुनेगा तो तुझे उत्तम मोक्ष की प्राप्ति होगी। इस प्रकार मुक्ति का श्राप पाकर मैं चिरकाल से इस वट वृक्ष पर निवास करता था। आज देववश आपके दर्शन से मेरा छुटकारा हो गया है। इस प्रकार वे दोनों श्रेष्ठ ब्राह्मण परस्पर पुण्यमयी तुलसी देवी की प्रशंसा करते हुए तीर्थ यात्रा को चले गए। भगवान विष्णु को प्रिय तुलसी देवी की प्रातःकाल रोज उठकर जो परिक्रमा करता है, पूजा करता है, तुलसी देवी की इस कथा को सुनता है, भगवान विष्णु की कृपा से उसकी सभी विपत्तियों का नाश हो जाता है और उसकी सभी मनोकामनाओं को पूरी हो, पूर्ति होती है। बोलिए श्री तुलसी माता की जय हो। आइए अब सुनते हैं भगवान कृष्ण की कहानी। बहुत समय पहले की बात है, एक गांव में कृष्णाबाई नाम की एक महिला रहती थी। वह भगवान कृष्ण की परम भक्त थी। वह एक छोटी सी झोपड़ी में रहा करती थी। कृष्णाबाई का वास्तविक नाम तो सुखिया था, परंतु कृष्ण भक्ति में लीन रहने के कारण गांव वालों ने उनका नाम कृष्णाबाई रख दिया था। घर घर में झाड़ू पोछा करना, बर्तन करना और खाना बनाना, ये इनका काम था। कृष्णाबाई जी रोज फूलों की माला बनाकर दोनों समय भगवान श्री कृष्ण को पहनाती थी और घंटों कान्हा से बातें करती थी। गांव वाले तो कहते थे कि बुढ़िया पागल हो गई है। एक रात श्री कृष्ण जी ने अपनी भक्त कृष्णाबाई से कहा कि कल बहुत बड़ा भूचाल आने वाला है, तुम यह गांव छोड़कर दूसरे गांव में चली जाओ। अब क्या था, कान्हा का आदेश था। कृष्णाबाई ने अपना सभी सामान इकट्ठा करना शुरू कर दिया और गांव वालों से कहा कि कल सपने में कान्हा आए थे और कह रहे थे कि बहुत बड़ा प्रलय आने वाला है, गांव छोड़कर पास के गांव में चली जा। अब लोग कहाँ उस बूढ़ी पागल की बात मानने वाले थे, जो सुनता जोर जोर से हंसने लगता।
तब कृष्णाबाई ने एक बैलगाड़ी मंगाई और अपने कान्हा की मूर्ति ली, सामान की गठड़ी बांधी और गाड़ी में बैठ गई। लोग उसकी मूर्खता पर हंस रहे थे। कृष्णाबाई जाने लगी तो गांव की सीमा पार कर अगले गांव में प्रवेश करने ही वाली थी कि उसे अपने कान्हा की आवाज आई, अरे पगली, अपनी झोपड़ी में से वो सुई तो ले आ जिससे तू माला बनाकर मुझे पहनाती है। यह सुनकर तो वह बेचैन हो गई, तड़प गई, अरे ये भारी भूल मुझसे कैसे हो गई, अब मैं कान्हा की माला कैसे बनाऊंगी। उसने तुरंत ही गाड़ी वाले को रोका और बदहवास अपनी झोपड़ी की तरफ भागने लगी। गांव वाले उसका पागलपन देखते रहे और को उसका खूब मजाक बनाते रहे। माई ने झोपड़ी के तिनकों में फंसी हुई सुई को निकाला और फिर पागलों की तरह दौड़ती हुई अपनी गाड़ी के पास आई। तब गाड़ी वाला कहने लगा, माई परेशान क्यों हो रही हो, कुछ नहीं होने वाला है। तब माई कहने लगी, तुझे कुछ नहीं पता, चल अब जल्दी से अपने गांव की सीमा पार कर। तब गाड़ी वाले ने गाड़ी चालू कर दी। अरे ये क्या, जैसे ही कृष्णाबाई ने गांव की सीमा पार की, पूरा गांव समुद्र में समा गया, जैसे सब कुछ जलमग्न हो गया था। गाड़ी वाला भी कृष्ण भक्त था। येन केन प्रकारेन भगवान ने उसकी भी रक्षा की। जो गांव वाले कृष्णाबाई को पागल बुढ़िया कहकर उसका मजाक बना रहे थे, वे सभी पानी में डूबकर मर गए, लेकिन भगवान ने अपने भक्त कृष्णाबाई का बाल भी बांका नहीं होने दिया। सच ही है, भगवान अपने भक्त की रक्षा के लिए कितनी चिंता करते हैं। बोलिए कृष्ण भगवान की जय हो। आइए अब सुनते हैं तपसी लपसी की कहानी, जिसके सुने बिना कोई भी व्रत कथा पूरी नहीं मानी जाती। एक तपसी था, एक लपसी था। तपसी हमेशा भगवान की तपस्या में लीन रहता और लपसी रोजाना सवा सेर की लापसी बनाता, भगवान को भोग लगाता और जीम लेता। एक दिन दोनों लड़ने लगे। तपसी बोला मैं बड़ा, लपसी कहने लगा मैं बड़ा। तपसी कहने लगा मैं तो रोज भगवान की तपस्या करता हूँ, इसीलिए मैं ही बड़ा हूँ। लपसी बोला मैं रोज भगवान को सवा सेर की लापसी का भोग लगाता हूँ, इसीलिए मैं बड़ा हूँ। नारद जी वहां से गुजर रहे थे। दोनों को लड़ता देखा तो पूछने लगे, तुम दोनों लड़ क्यों रहे हो? तब तपसी ने खुद को बड़ा बताया और लपसी ने खुद को बड़ा बताया। तब नारद जी कहने लगे कि तुम लड़ो मत, तुम्हारा दोनों का फैसला मैं कर दूंगा। दूसरे दिन तपसी और लपसी नहाकर अपनी रोज की भक्ति करने के लिए आ रहे थे तो नारद जी ने छुपकर सवा करोड़ की एक एक रतन जड़ित अंगूठी दोनों के रास्ते में रख दी। ऐसी जगह रखी जहां से उन दोनों की नजर पड़ जाए और उन्हें लगे कि किसी की कोई चीज गिरी पड़ी है। तपसी की नजर जब अंगूठी पर पड़ी तब उसने चुपचाप अंगूठी उठा ली और तपस्या करने बैठा तो अपने घुटने के नीचे दबा ली। उसने सोचा कि आज लपसी की सारी हेकड़ी निकाल दूंगा, बहुत कीमती दिख रही है, इसे बेचने से तो बहुत पैसे मिलेंगे, जिससे बड़ा भारी यज्ञ करूंगा और अपने आप को बड़ा साबित कर दूंगा।
जब लपसी की नज़र अंगूठी पर पड़ी, तब उसने उसकी तरफ़ ध्यान भी नहीं दिया। उसने भगवान को भोग लगाया और लापसी खाने लगा। लपसी ने भी रतन जड़ित अंगूठी देखी थी, पर उसने सोचा कि मेरे किस काम की, इसे पास में रखूँगा तो कोई आकर गर्दन काट देगा और इसे ले जाएगा। ऐसा विचार कर उसने अंगूठी को देखकर भी अनदेखा कर दिया। थोड़ी देर में नारद जी आए। दोनों ने पूछा, बताइए देव ऋषि, हम दोनों में से कौन बड़ा है? तब नारद जी ने तपसी से कहा कि तू खड़ा हो जा, पहले अपने घुटने के नीचे बता तूने क्या दबा रखा है। जैसे ही तपसी खड़ा हुआ, उसके घुटने के नीचे दबी अंगूठी निकली। तब नारद जी तपसी से कहने लगे, इतनी तपस्या करने के बाद भी तेरी चोरी करने की आदत नहीं गई, तुझसे तो लपसी ही बड़ा है, तुझे तेरी तपस्या का कोई फल भी नहीं मिलेगा। अब तपसी शर्मिंदा हो गया और बहुत माफ़ी मांगने लगा। उसने नारद जी से पूछा, भगवान, कोई ऐसा उपाय बताइए कि मुझे मेरी तपस्या का फल मिल जाए। तब नारद जी कहने लगे, यदि कोई गाय और कुत्ते की रोटी नहीं मलाई बनाएगा तो उसका फल तुझे मिल जाएगा। कोई ब्राह्मणों को भोजन करवाकर दक्षिणा नहीं देगा तब उसका पुण्य तुझे मिल जाएगा। साड़ी के साथ ब्लाउज नहीं देगा तो उसका पुण्य तुझे लगेगा। दिए से दिया जलाएगा, दिया जलाकर हाथ नहीं जोड़ेगा तो उसकी भक्ति का फल तुझे मिल जाएगा। सारी कहानी सुनकर तेरी कहानी नहीं सुनेगा तो उसकी सारी पूजा का फल तुझे होगा। बस उसी दिन से हर व्रत कथा कहानी के साथ तपसी लपसी की कहानी जरूर सुनी जाती है। जो कोई भी तपसी लपसी की कहानी नहीं सुनता है, उसके पूजा पाठ का उसे कोई भी फल प्राप्त नहीं होता है। ये थी पूर्णिमा की सारी कथाएं जो पूर्णिमा के व्रत करने वाले को या पूर्णिमा के दिन पूजा करने वाले को सुननी चाहिए। आज की इस वीडियो में बस इतना ही। हरे कृष्णा, राधे राधे।